नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel Arts Master पे। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं 2018 के क्वेश्चन पेपर के answer key की, ठीक है। ये आपका रिवीजन क्लास है। पिछले वीडियो में मैंने वीडियो डाला था, लेकिन शायद किसी टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से उसमें आवाज़ नहीं आ पाया था, ठीक है। तो चलिए पुनः मैं आपके लिए वीडियो हाजिर कर रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। दोस्तों 2018 में जब आपका पहला प्रश्न पूछा गया था वो था आपका हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है, आपको बताना है। आपके ऑप्शन है लौह युग, कांस्य युग, अ ब दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कांस्य युग, ठीक है। हड़प्पा सभ्यता किस युग की है? कांस्य युग की है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। सेकेंड प्रश्न आपका है, हड़प्पा किस नदी के किनारे है? ठीक है दोस्तों, हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? आपके ऑप्शन है सिंधु नदी, ब्यास नदी, सतलुज नदी या रावी नदी। तो दोस्तों हड़प्पा के लिए एक ट्रिक मैंने बनाया हुआ था, वो क्या है कि मोहन सिंधु ने रावी को हड़पा, ठीक है। मोहन सिंधु ने रावी को हड़पा, तो मोहन से हो जाएगा आपका मोहनजोदारो, यानी कि सिंधु नदी के किनारे है मोहनजोदड़ो, सिंधु नदी के किनारे है। और रावी को हड़पा यानी कि हड़प्पा जो है वो कहाँ है? रावी नदी के किनारे है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? हड़प्पा कहाँ है? रावी नदी के किनारे, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तीसरा प्रश्न आपका है, लोथल कहाँ स्थित है? आपके ऑप्शन है गुजरात, पश्चिम बंगाल, राजस्थान या पंजाब। तो दोस्तों हम जानते हैं काफ़ी फेमस प्रश्न है ये, लोथल कहाँ है? तो लोथल आपका गुजरात में है, यानी ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। चौथा प्रश्न आपका है, मोहनजोदड़ो का उत्खनन किया था यानी किसने किया था, ये आपको बताना है। आपके ऑप्शन है Dayaram Sahni, John Marshall, R D Banerjee या आर एस बिष्ट। तो दोस्तों मोहनजोदड़ो की जो उत्खनन करता थे मोहनजोदड़ो का, वो कौन था? तो आपका था आर डी बनर्जी, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसे राखाल दास बनर्जी कहते हैं, ठीक है। राखाल दास बनर्जी इनका पूरा नाम है। अब किया, कब किया था इनकी इसका खोज? तो 1922 में किया था, ठीक है। मोहनजोदड़ो की खोज 1922 में हुई थी, 1921 में आपका हुआ था हड़प्पा का खोज, जिसे दयाराम सहनी ने किया था, ठीक है। चलिए पांचवा प्रश्न आपका है, इंडिका के लेखक कौन है? आपके ऑप्शन है कौटिल्य, मेगास्थनीज, अल्बर्नी या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों हम जानते हैं इंडिका की खोज किसने, सॉरी, इंडिका के लेखक कौन है? तो यह है मेगास्थनीज ने किया इंडिका का, ठीक है। और यह कौन था, मेगास्थनीज कौन था? तो मेगास्थनीज सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था जो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। छठा प्रश्न आपका है, गुप्त वंश के किस शासक को भारत का नेपोलियन कहा जाता है? आपके ऑप्शन है चंद्रगुप्त, समुद्रगुप्त, स्कंदगुप्त या कुमारगुप्त।
दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा right answer Samudragupta, option number B correct होगा। भारत का नेपोलियन किसे कहते हैं? तो समुद्रगुप्त को कहते हैं, ठीक है। वही अगर हम बात करें बाकी ऑप्शंस की, तो कुमारगुप्त ने क्या किया था? कुमारगुप्त ने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किया था। स्कंदगुप्त ने क्या किया था? तो हूणों को पहली बार पराजित किया था स्कंदगुप्त ने, ठीक है। और चंद्रगुप्त ने क्या किया था? तो मौर्य साम्राज्य की स्थापना किया था, हम जानते हैं। चलिए बढ़ते हैं सातवें प्रश्न की ओर। सातवां प्रश्न आपका है, भारत में धर्म की शुरुआत किस शासक ने की? तो काफ़ी इजी प्रश्न है, कोई सब जानते होइएगा, ठीक है। किसने किया था धर्म की शुरुआत? तो अशोक ने किया था, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आठवां प्रश्न आपका है, मनुस्मृति में कितने प्रकार के विवाह का उल्लेख किया गया है? आपके ऑप्शन है चार, छः, आठ, नौ। तो मुझे लगता है इसका भी आंसर आप सबको पता होगा। क्या है इसका आंसर? ऑप्शन नंबर सी, आठ प्रकार के विवाह की चर्चा की गई है मनुस्मृति में, ठीक है। नौवां प्रश्न आपका है, महाभारत का युद्ध कितने दिनों तक चला था? ठीक है दोस्तों, महाभारत का युद्ध कितने दिनों तक चला था? आपके ऑप्शन है पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अट्ठारह दिन चला था महाभारत का युद्ध, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों कुछ इन्फॉर्मेशन आपको और दे देता हूँ कि जो गीता में जो अध्याय है, ठीक है दोस्तों, गीता में अध्याय कितने हैं? तो गीता में अध्याय अठारह है, ठीक है। और युद्ध भी कितना चला था? यह अठारह दिन तक चला था महाभारत का। और ऐसा कहा जाता है, ठीक, कि महाभारत के युद्ध समाप्त होने के बाद जो जीवित लोग बचे थे वो भी कितने थे? अठारह लोग ही जीवित बचे थे, ठीक है, उस युद्ध के बाद। ओके, तो भारत का सॉरी अठारह का संबंध उस महाभारत से कुछ ज़्यादा ही लगा हुआ है। बढ़ते हैं ग्यारह प्रश्न के अनुसार। ग्यारह प्रश्न कहता है, श्वेतांबर एवं दिगंबर का संबंध किस धर्म से है? आपके ऑप्शन है हिंदू, बौद्ध, शैव या जैन। तो दोस्तों यह क्वेश्चन हमने पिछले वीडियो में किया था। तो श्वेतांबर दिगंबर किस धर्म से है? तो जैन धर्म से संबंधित है, ठीक है। श्वेतांबर यानी कि श्वेत वस्त्र धारण करने वाला और दिगंबर यानी कि जो नग्न रहते थे, ठीक है। अगले प्रश्न आपका है, चौथी बौद्ध संगति किस शासक के काल में हुई थी? आपके ऑप्शन है अशोक, कालाशोक, अजातशत्रु या कनिष्क। तो दोस्तों चौथी बौद्ध संगति जो हुआ था वह हुआ था आपका कनिष्क के शासनकाल में, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और कहाँ हुआ था? तो कुंडलवन कश्मीर में हुआ था, ठीक है। कुंडल, ठीक है, कुंडलवन कश्मीर में हुआ था, कुंडलवन है ये मेरे ख्याल से, ठीक है। कहाँ हुआ था? कश्मीर में, कुंडलवन में। बाकी ऑप्शन का भी देख लेते हैं, ठीक है। अजातशत्रु के समय में कौन सा हुआ था? तो दोस्तों कौन सी बौद्ध संगति हुई थी? तो अजातशत्रु के समय पहला बौद्ध संगति हुआ था, ठीक है। जो पहली बौद्ध संगति हुई थी किस शासनकाल में हुई थी? अजातशत्रु के शासनकाल में हुआ था। दूसरा हुआ था कालाशोक के शासनकाल में और तीसरा हुआ था अशोक के शासनकाल में, ठीक है। और चौथा हुआ था आपका कनिष्क के शासनकाल में, याद रखिएगा, ठीक है। तेरहवां प्रश्न आपका है, दीन इलाही संबंधित है, किससे संबंधित है? तो आप सबको पता होगा इसका आंसर, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड, अकबर से संबंधित है दीन इलाही, ठीक है। और दीन इलाही को स्वीकार करने वाला आपका जो पहला हिंदू राजा कौन था? तो बीरबल था, ये भी याद रखिएगा दोस्तों। पहला जो हिंदू था स्वीकार करने वाला दीन इलाही को कौन था? बीरबल था, ठीक है। चौदहवां प्रश्न आपका है, भारत का अंतिम मुगल शासक कौन था? आपके ऑप्शन है शाहजहां, मोहम्मद शाह, औरंगजेब या बहादुर शाह जफर। तो दोस्तों भारत का जो अंतिम अंतिम मुगल शासक था वो बहादुर शाह द्वितीय यानी कि बहादुर शाह जफर था। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। जिसे अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में क्या किया गया था? शासक नियुक्त किया गया था, यानी कि दादा बोल सकते हैं नेता नियुक्त किया गया था, ठीक है। और इसे क्या हुआ था, विद्रोह को जब दमन कर दिया गया तो इसको रंगून भेज दिया गया, जहाँ इसकी मृत्यु हो गई, ठीक है। अगला आपका है, जजिया किससे लिया जाता था? आपके ऑप्शन है व्यापारियों से, बुद्धिजीवियों से, सैनिकों से या जिम्मियों से। तो दोस्तों जजिया लिया जाता था बेसिकली गैर मुसलमानों से लिया था, यानी कि जो मुस्लिम नहीं थे उन लोगों से लिया जाता था, ठीक है। लेकिन ऑप्शन में इसमें गैर मुस्लिम नहीं है तो आपके साथ बुद्धिजीवियों से हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला आपका है सोलहवां प्रश्न है, किताब उल रेहला में किसका यात्रा वृत्तांत मिलता है? आपके ऑप्शन है अलबरूनी, अब्दुल रज़ाक, इब्न बतूता या बर्नियर। तो दोस्तों किताबुल रेहला किसने लिखा है? तो इब्न बतूता ने लिखा है, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और इब्न बतूता कहाँ का था? मोरक्को का था, ओके। चलिए अगला है, तंबाकू का सेवन सर्वप्रथम किस मुगल सम्राट ने किया था? तो यह क्वेश्चन भी हम लोग डिस्कस किए थे पिछले सप्ताह में, सॉरी पिछले वीडियो में। आपके ऑप्शन है जहांगीर, शाहजहां, बाबर या अकबर, ठीक है। तो बात हो रही है सेवन की, ठीक है। तो सेवन की जब बात होगा तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अकबर, ठीक है। अकबर ने सबसे पहले सेवन किया था, ऐसा कहा जाता है क्वेश्चन के अनुसार। सेवन का किसने किया था? अकबर ने। वही अगर प्रतिबंध की बात करें कि किस शासक ने प्रतिबंध लगाया था, तो जहांगीर ने इस पर प्रतिबंध लगाया था, ठीक है। इसको भी याद रखिएगा आप लोग। अठारहवां आपका है, अलबरूनी किसके साथ भारत आया था? आपके ऑप्शन है तैमूर, मोहम्मद गौरी, गजनी, मोहम्मद बिन कासिम। यह प्रश्न भी हम लोगों ने किया था, ठीक है। तो अलबरूनी किसके साथ आया था? तो गजनी के साथ आया था, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और कौन सा शताब्दी में आया था? तो ग्यारहवीं शताब्दी में आया था, ये भी याद रखिएगा दोस्तों, ये भी पूछता है कौन सा शताब्दी में आया था अलबरूनी भारत, ठीक है। उन्नीसवां प्रश्न आपका है, प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ स्थित है? आपके ऑप्शन है हम्पी में, बेलूर में, चिदम्बरम में या श्रीरंगम में। तो दोस्तों हम्पी सॉरी विरूपाक्ष मंदिर की बात कर रहा है तो विरूपाक्ष मंदिर जो स्थित है कहाँ है? हम्पी में है, ठीक है। और ये हम्पी कहाँ है? कर्नाटक में है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। हम्पी कहाँ है? कर्नाटक में है।
बीसवां प्रश्न आपका है, अयंगर व्यवस्था संबंधित थी, किससे संबंधित थी? आपके ऑप्शन है मुगल साम्राज्य से, बहमनी साम्राज्य से, विजयनगर साम्राज्य से या दिल्ली सल्तनत से। तो दोस्तों अयंगर व्यवस्था संबंधित थी विजयनगर साम्राज्य से संबंधित थी, यानी ऑप्शन नंबर सेकेंड इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इक्कीसवां आपका है, विजयनगर का महानतम शासक कौन था? आपके ऑप्शन है देवराय प्रथम, कृष्ण देवराय, अच्युत राय या सदाशिव राय। तो दोस्तों विजयनगर का महानतम शासक हम जानते हैं कौन थे? कृष्णदेव राय थे, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बाईसवां आपका है, कबीर शिष्य थे किनके थे? रामानुज के थे, नानक के थे, रामानंद के थे या शंकराचार्य के थे? तो दोस्तों कबीर जो शिष्य थे वो रामानंद के शिष्य थे, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तेईसवां आपका है, उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन का आरंभ किसने किया था? ठीक है, उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन का आरंभ किसने किया था? आपके ऑप्शन है रामानंद, कबीर, चैतन्य या नानक। तो दोस्तों उत्तर भारत में जो आरंभ किया था भक्ति आंदोलन का वो कौन थे? तो रामानंद थे, यानी ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चौबीसवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। चौबीसवां प्रश्न कहता है, सर्वप्रथम विजयनगर की यात्रा पर आने वाला विदेशी यात्री कौन था? आपके ऑप्शन है निकोलस कोंटी, अब्दुल रजाक, अफनासी निकितन, पेमीगोस सॉरी डेमिगोस पैस था। तो दोस्तों विजयनगर की यात्रा पर आने वाला जो यात्री था वो निकोलस कोंटी था, यानी ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा। पच्चीसवां आपका है, बीजक में किसके उपदेश संग्रहित है? आपके ऑप्शन है कबीर, गुरु नानक, चैतन्य या रामानंद। तो दोस्तों बीजक में जो संदेश उपस्थित संग्रहित है वो कबीर के है, यानी ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा। छब्बीसवां प्रश्न कहता है, निजामुद्दीन औलिया किस सूफी सिलसिले से संबंधित थे या संबंधित है? आपके ऑप्शन है चिश्ती, सुहरावर्दी, कादरी या इनमें से कोई नहीं। तो निजामुद्दीन औलिया की बात हो रही है तो निजामुद्दीन औलिया चिश्ती संप्रदाय से संबंधित है, यानी ऑप्शन नंबर ठीक है फर्स्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा। वही अगर पूछे निजामुद्दीन औलिया का मकबरा कहाँ है, तो दोस्तों जानते हो जाएगा कहाँ है, दिल्ली में है। ठीक है, इसके नाम पे आपका दिल्ली स्टेशन का नाम भी है निजामुद्दीन रेलवे स्टेशन। ठीक है, उसी के बगल में क्या है, निजामुद्दीन औलिया है या निजामुद्दीन औलिया के दरगाह है। ओके, सत्ताईसवां प्रश्न आपका है, तहकीक हिंद में किसका यात्रा वृत्तांत लिखा है? आपके ऑप्शन है अलबरूनी, अब्दुल रजाक, फाहियान या मार्को पोलो। तो दोस्तों तहकीक हिंद किसका यात्रा वृत्तांत है? तो यह अलबरूनी का है, यानी ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तहकीक हिंद लिखे याद है या लिखा रहा है किताबुल हिंद, दोनों एक ही पुस्तक है, याद रखिएगा। ठीक है दोस्तों, एक इसमें एक चीज़ और याद रखिएगा, अगर पूछे अलबरूनी ने अपनी भाषा सॉरी अपनी यात्रा वृत्तांत किस भाषा में लिखी है, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों अरब, ठीक, अरबी भाषा में। ठीक है, जो यात्रा वृत्तांत किसमें लिखी है, तो अरबी भाषा में लिखी है।
और आपका इब्न बतूता भी अरबी भाषा में ही लिखा है, वो भी याद रखिएगा। अट्ठाईसवां आपका है, मेगास्थनीज कौन था? आपके ऑप्शन है यात्री, व्यापारी, राजदूत या गुलाम। दोस्तों हम जानते हैं मेगास्थनीज कौन था? राजदूत था, जो कि चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था। ओके, उनतीसवां प्रश्न आपका है, बंगाल और बिहार में अस्थायी बंदोबस्त शुरू करने का श्रेय किसे जाता है? आपके ऑप्शन है Lord Cornwallis, Lord Wellesley, Lord Ripon या लॉर्ड कर्जन। तो दोस्तों बंगाल और बिहार में अस्थायी बंदोबस्त शुरू किया था लॉर्ड कॉर्नवालिस ने, यानी ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा। कब किया था? सत्रह सौ तिरानवे में, ठीक है, जिसे कॉर्नवालिस कोड भी कहते हैं। ओके, अगला आपका है तीसवा है, भारत के आने वाले प्रथम यूरोपीय कौन थे? पुर्तगाली, ब्रिटिश, डच या फ्रांसीसी। तो दोस्तों भारत में प्रथम कौन आया था यूरोपियन? पुर्तगाली था, यानी ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा। वास्को डी गामा आया था चौदह सौ अंठानवे में, जानते होइएगा। फिर आपका है इकतीसवां है, कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई थी? आपके ऑप्शन है सत्रह सौ पचासी, सत्रह सौ तिहत्तर, सत्रह सौ इकहत्तर या सत्रह सौ सत्तावन। तो दोस्तों कलकत्ता में जो सत्रह सौ सॉरी सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी वह सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत किया गया था, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बत्तीसवां आपका है, पुर्तगालियों ने गोवा पर कब अधिकार कर लिया? ठीक है, यह प्रश्न भी हम लोगों ने किया था, काफ़ी इजी प्रश्न है, आप सबको पता होगा। कब किया था पुर्तगालियों ने गोवा पर अधिकार? तो पंद्रह सौ दस में किया था, बीजापुर के आदिल शाह से गोवा छीना था। ठीक है, तेईस तैंतीसवां आपका है, संताल विद्रोह कब हुआ? आपके ऑप्शन है अठारह सौ बत्तीस में, अठारह सौ इकतालीस में, अठारह सौ इक्यावन में, अठारह सौ पचपन में। तो दोस्तों पिछले वीडियो में इसका ऑप्शन गलत था, ठीक है, इसमें ऑप्शन सही है। तो संथाल विद्रोह कब हुआ था? तो संथाल विद्रोह हुआ था अठारह सौ पचपन में, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। किसने नेतृत्व किया था? तो सिद्धू एवं कान्हू नामक दो भाइयों ने इसका नेतृत्व किया था संताल विद्रोह का। चौंतीसवां आपका है, दामिने को क्या था? आपके ऑप्शन है भूभाग, उपाधि, तलवार, यानी में से कोई नहीं। दोस्तों दामिने को भूभाग था, यानी ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, उनतालीस सॉरी पैंतीसवां प्रश्न आपका है, लखनऊ में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? आपके ऑप्शन है रानी लक्ष्मीबाई, बेगम हजरत महल, वीर कुंवर सिंह या नाना साहब। तो लखनऊ की बात कर रहा है दोस्तों, तो लखनऊ में जो नेतृत्व किया था वो बेगम हजरत महल थी, यानी ऑप्शन नंबर सेकेंड इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगर इलाहाबाद पूछा आपसे कि इलाहाबाद में किसने किया था, तो दोस्तों इलाहाबाद में भी आंसर बेगम हजरत महल ही होगा। दोनों जगह पे बेगम हजरत महल ने ही नेतृत्व किया था। ओके, बाकी ऑप्शन की बात कर ले तो नाना साहब कहाँ किए थे? तो नाना साहब कानपुर में किए थे। ठीक है, कानपुर के नाना साहब इस तरह से याद कर सकते हैं, कानपुर में नाना साहब ने किया था। वीर कुंवर सिंह जानते होइएगा बिहार में किया था, और रानी लक्ष्मीबाई झांसी में किया था। ठीक है, छत्तीसवां आपका है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? आपके ऑप्शन है Lord Clive, Lord Bentinck, Lord Canning या लॉर्ड डलहौजी। तो दोस्तों अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग था, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला आपका है, व्यपगत के सिद्धांत का संबंध है किससे है? आपके ऑप्शन है कर्जन से, डलहौजी से, लिटन से या मिंटो से। तो दोस्तों व्यपगत के सिद्धांत का संबंध डलहौजी से है, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उनचा अड़तीसवां प्रश्न आपका है, विक्टोरिया टर्मिनल किस शैली का इमारत है? आपका ऑप्शन है नव शास्त्रीय शैली, नव गौथिक शैली, इंडो सारासेनिक शैली या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों विक्टोरिया टर्मिनल की बात हो रही है तो विक्टोरिया टर्मिनल नव गॉथिक शैली की है, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इंडो सारासोनिक शैली में आपका कौन सा है? ठीक है, ये पिछले वीडियो में मैंने बताया था, ठीक है, कमेंट करके जरूर बताइएगा इंडो सारासोनिक शैली में कौन सी इमारत है निर्मित है, ठीक है, भारत में, कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलिए अगला आपका है, गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण कब हुआ? ठीक है, आपके ऑप्शन है उन्नीस सौ दस में, उन्नीस सौ ग्यारह में, उन्नीस सौ बारह, उन्नीस सौ चौदह में। तो दोस्तों गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण हुआ था उन्नीस सौ ग्यारह में, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, उन्नीस सौ ग्यारह में एक, एक और चीज़ हुई थी दोस्तों, याद रखिएगा, क्या हुआ था? तो भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली ट्रांसफ़र हुई थी। ठीक है, पहले कलकत्ता राजधानी थी, लेकिन उन्नीस सौ ग्यारह में क्या हो गया, राजधानी दिल्ली को बनाया गया। ठीक है, ये भी याद रखिएगा। चालीसवां आपका है, निम्नलिखित में से कौन सा एक आंदोलन दांडी मार्च से शुरू हुआ था? आपके ऑप्शन है स्वदेशी आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, असहयोग आंदोलन और भारत छोड़ो आंदोलन। तो दांडी मार्च की बात हो रही है ना, तो दांडी मार्च जानते हैं किस कौन सा आंदोलन था? सविनय अवज्ञा आंदोलन था, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, जो शुरू हुआ था कब? बारह मार्च उन्नीस सौ तीस से ये स्टार्ट हुआ था। ठीक है, चलिए आगे आपका है, महात्मा गांधी ने पहला किसान आंदोलन कहाँ शुरू किया था? आपके ऑप्शन है बारदोली में, चंपारण में, डांडी में या वर्धा में। तो दोस्तों हम जानते हो, ये हम लोग जानते हैं कि जो महात्मा गांधी ने आंदोलन की शुरुआत की थी वो चंपारण से किया था, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। किनके बुलाने पे गए थे महात्मा गांधी चंपारण? कमेंट करके बताइएगा आप लोग कि चंपारण किनके बुलाने पे आए थे महात्मा गांधी। ठीक है, सबको पता होगा मुझे लगता है, काफ़ी फेमस है ये। बयालीसवां प्रश्न आपका है, असहयोग आंदोलन का प्रारंभ कब हुआ? आपके ऑप्शन है उन्नीस सौ सोलह, उन्नीस सौ बीस, उन्नीस सौ बाईस, उन्नीस सौ तीस। तो दोस्तों असहयोग आंदोलन जो शुरुआत हुआ था उन्नीस सौ बीस में हुआ था, यानी ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। अगला आपका है, साइमन कमीशन भारत कब आया था? तैंतालीसवां प्रश्न है, साइमन कमीशन भारत कब आया था? आपका ऑप्शन है उन्नीस सौ पच्चीस, उन्नीस सौ अट्ठाईस, उन्नीस सौ बत्तीस और उन्नीस सौ पैंतीस। तो दोस्तों साइमन कमीशन जो आया था वो आपका उन्नीस सौ अट्ठाईस में आया था, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चौवालीसवां प्रश्न आपका है, उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम को क्या कहा जाता है? ओके, आपके ऑप्शन है रॉलेट एक्ट, मार्लो मिंटो सुधार एक्ट, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार एक्ट या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ये थोड़ा सा क्वेश्चन आपका फंसाने वाला है, ठीक है। दरअसल जो आपका जो क्वेश्चन में क्लियर किया नहीं कि किसके बारे में पूछ रहा है, रॉलेट एक्ट के बारे में पूछ रहा है कि भारत सरकार अधिनियम के बारे में पूछ रहा है, ठीक है। क्योंकि उन्नीस उन्नीस में जो आपका अधिनियम पास हुआ था वो आपका मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार अधिनियम था, ठीक है, जिसे भारत सरकार अधिनियम के नाम से भी उन्नीस सौ उन्नीस अधिनियम के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो इसका आंसर मेरे ख्याल से मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार होना चाहिए, क्योंकि अधिनियम यही था जो उन्नीस सौ उन्नीस में पारित हुआ था, ठीक है। रॉलेट एक एकमात्र कानून था, ठीक है, लेकिन पूरा जो अधिनियम था वो आपका मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से जाना जाता है, जिसे लॉर्ड जो गवर्नर जनरल था मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड उसने उसी के नाम पर रखा गया था। और यह उन्नीस सौ उन्नीस में, ठीक है, भारत सरकार शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के नाम से भी जाना जाता है और मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार एक्ट के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। और यह जो रॉलेट एक्ट है आपका वो भी उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था, लेकिन यह मात्र एक कानून है और पूरी जो प्रक्रिया है, पूरा जो अधिनियम था वो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड एक्ट था, इसलिए इसका आंसर मेरे ख्याल से ये होना चाहिए, ठीक है। लेकिन गैस वगैरह में हो सकता है आपको रॉलेट एक्ट दिया हो, ओके। चलिए अगला प्रश्न आपका है, पैंतालीसवां प्रश्न आपका है, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ? आपके ऑप्शन है तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस, छः मार्च उन्नीस सौ उन्नीस, तीस अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस, दस अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस। हम लोग जानते हैं दोस्तों जलियांवाला बाग जो हत्याकांड हुआ था तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ था, यानी ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा। छियालीसवां आपका है, बंगाल के विभाजन की घोषणा कब हुई थी? आपके ऑप्शन है उन्नीस सौ पाँच, उन्नीस सौ छः, उन्नीस सौ ग्यारह, उन्नीस सौ चौदह। तो दोस्तों यह क्वेश्चन भी हम लोगों ने किया है, ठीक है, काफ़ी फेमस प्रश्न है। बंगाल विभाजन कब हुआ था? उन्नीस सौ पाँच में हुआ था, यानी ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उन्नीस सौ छः में आपका मुस्लिम लीग की स्थापना हुआ था, उन्नीस सौ ग्यारह में गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण हुआ था और राजधानी आपका ट्रांसफर हुआ था कलकत्ता से दिल्ली, ये भी याद रखिएगा। सैंतालीसवां आपका है, पाकिस्तान शब्द किसने दिया था? आपका ऑप्शन है जिन्ना, लियाकत अली, चौधरी रहमत अली या इकबाल। तो दोस्तों पाकिस्तान शब्द जो दिया था वो चौधरी रहमत अली ने दिया था, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अड़तालीसवां आपका है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? ठीक है दोस्तों, ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहाँ पे क्वेश्चन थोड़ा सा फंसाता है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी ये पूछ रहा है आपसे। आपका ऑप्शन सुनेंगे एनी बेसेंट, विजय लक्ष्मी पंडित, सरोजिनी नायडू या अरुणा आसफ अली। तो दोस्तों पहली महिला अध्यक्ष की बात हो रही है तो पहली महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट थी, यानी ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका राइट आंसर हो जाता है, ठीक है। वही अगर आपसे पहली भारतीय महिला अध्यक्ष पूछती तो आंसर होता आपका सरोजिनी नायडू, ठीक है। लेकिन यहाँ पे भारतीय नहीं पूछा, सीधे महिला पूछा है तो आपसे, तो इसका आंसर होगा एनी बेसेंट। महिला, भारतीय महिला पूछे तो इसका आंसर हो जाएगा सरोजिनी नायडू, ठीक है।
उनचासवां आपका प्रश्न है, भारतीय संविधान का, भारतीय संविधान कब लागू किया गया था? आपके ऑप्शन है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ उनचास, छब्बीस जनवरी, सॉरी, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ पचास या छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। ठीक है, काफ़ी इजी प्रश्न है, सबको पता होगा। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को संविधान लागू हुआ था। ठीक है, इसलिए हम लोग क्या मनाते हैं? गणतंत्र दिवस मनाते हैं, जो अभी, ठीक है, परसों ही बीता है। ओके, चलिए अगला प्रश्न आपका है, स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? आपके ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री, राजेंद्र प्रसाद या बी आर अंबेडकर। तो दोस्तों बड़ी बात नहीं है, सबको पता होगा कौन था स्वतंत्र, सॉरी राष्ट्रपति कौन थे, तो राजेंद्र प्रसाद थे, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों ये थे आपके दो हज़ार अठारह के प्रश्न। ठीक है, उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, बाकी आपकी इच्छा। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो को अंत तक देखने के लिए।